नमस्कार, आप देख रहे हैं अलाइव 24 न्यूज। मैं हूं आपके साथ प्रियांशी गुप्ता। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पहले की शिक्षा और आज की शिक्षा में काफी अंतर आ गया है। बच्चों को सारी सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही हैं, लेकिन इसके बावजूद वे इसका लाभ नहीं उठा पा रहे। साथ ही माँ-बाप भी अपने बच्चों पर पढ़ाई का बोझ डाल रहे हैं। आजकल माँ-बाप को यह लगता है कि बच्चों को सारी शिक्षा सिर्फ स्कूलों में ही मिलती है और घर में उनको कोई ज़रूरत शिक्षा की नहीं है। इन्हीं सब बातों को लेकर हमारे संवाददाता विशाल सक्सेना ने नौरंगी लाल इंटर कॉलेज के प्रधानाचार्य से खास बातचीत की। देखिए हमारी पूरी रिपोर्ट।
नमस्कार, अलाइव 24 न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं विशाल सक्सेना। आज मैं मौजूद हूं नौरंगी लाल विद्यालय में और आज हमारे साथ में शैलेंद्र कुमार जी प्रधानाचार्य जी मौजूद हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर पहले की शिक्षा प्रणाली और आज की शिक्षा प्रणाली में अंतर क्या है। क्योंकि जब हम बुजुर्गों के पास बैठते हैं तो वो टाट की बोरी और वो कलम, वो चौक से लिखने वाली पट पट्टी हमें ज़रूर याद आती है और वहाँ से ही शिक्षा का स्तर हमारे इस देश में प्रारंभ हुआ। और आज सरकारी विद्यालय में भी पंखों की हवाओं में बैठ कर के विद्यार्थी जब पढ़ता नहीं है तो बड़ा दुख होता है प्रधानाचार्य को भी और पढ़ाने वालों को भी और अभिभावकों को भी, को भी और समाज को भी। इस इसी मुद्दे पर हम बातचीत करेंगे। प्रधानाचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, मैंने बात कही सर, वो टाट की बोरी याद आ गई बात करते करते, तो क्या लगता है आपने अपना सफ़र वहीं से शुरू किया था?
ये बिल्कुल सच है कि हम जब गाँव में रहा करते थे, उसी टाट की बोरी का सिला हुआ बैग जिसमें किताबें लेके साइकिल में लटका के जाया करते थे और टाट पे बैठ के पढ़ा करते थे। उस समय की पढ़ाई में और आज की पढ़ाई में बहुत अंतर आया है। आज बच्चों के पास सभी सुविधाएँ होते हुए भी वो परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं जो उस वक्त पढ़ाई में जुनून छात्रों में देखने को मिलता था।
नहीं अच्छा, उस समय शिकायतें रहती थी कि पंखा नहीं है, कि साहब के टेबल नहीं है, कि कुर्सी नहीं?
उस वक्त की पढ़ाई में ये सभी सुविधाएँ नहीं थी, आधारभूत सुविधाएँ नहीं हुआ करती थी, ज़मीन पर भी बैठ कर के पढ़ लिया करते थे। आज सभी सुविधाएँ होते हुए भी हमारे छात्र उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं जितनी उनसे उम्मीद की जाती जाती है।
अपेक्षा उम्मीद की जाती है।
हकीकत यह है कि उस वक्त की शिक्षा प्रणाली में संस्कार युक्त शिक्षा थी। आज धीरे धीरे छात्रों में वो संस्कार धीरे धीरे लुप्त होते चले जा रहे हैं।
किसी भी विद्यार्थी के जीवन में उसके परिवार की बहुत बड़ी भूमिका होती है सर, क्या लगता है?
ये सच है, ये सच है कि माँ बाप और परिवार बच्चे के लिए सबसे प्रथम प्रथम पाठशाला होती है।
हाँ,
सबसे पहला गुरु माँ बाप ही होते हैं। हम छात्रों में वो संस्कार ढूँढने की कोशिश करते हैं जो वो माँ बाप उन्हें देते हैं, वो बहुत कम देखने को मिलता है।
माँ बाप सिर्फ ये कहकर बच्चों को स्कूल भेजते हैं कि सारा का सारा संस्कार और शिक्षा विद्यालय में ही प्राप्त होगी। ये हकीकत है कि माँ बाप हमारे ये इस नींव की प्रथम पाठशाला है। निश्चित रूप से ये जो संस्कार हैं वो प्रथम पाठशाला के संस्कार माँ बाप से जो सीखने को मिलने चाहिए वो आज की पीढ़ी में बहुत कम मिलने मिलने को हाँ, मिल रहे हैं।
बहुत कम बहुत कम
और यहाँ पर हम प्रयास कर रहे हैं वो संस्कार जो छात्र में होने चाहिए वो संस्कार नहीं मिल रहे हैं। एक छोटा सा मैं एग्जाम्पल बताता हूँ कि जब हम पढ़ने जाया करते थे तो अगर हमारा कोई शिक्षक पैदल सड़क पर जा रहा होता था या प्रिंसिपल सड़क पर जा रहे होते तो साइकिल से उनके सामने हमें हिम्मत नहीं होती थी कि हम उनको क्रॉस कर जाएं।
हम्म क्रॉस कर जाए इतनी हिम्मत नहीं।
हिम्मत नहीं होती थी। आज का छात्र जब शिक्षक के सामने से निकलता है तो बाइक पे जा रहा हो तो हॉर्न लगाएगा और साइकिल पे जा रहा हो तो घंटी ज़रूर लगाएगा, देख लो कि मैं आपके सामने से गुजर रहा हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। गुजर रहा हूँ।
ये संस्कार हैं।
ये संस्कार ये आ
ये आजकल आज की पीढ़ी में आज संस्कार जो है यहाँ पे आके रुक।
अच्छा ये परिवर्तन का कारण क्या नज़र आता है? क्योंकि हम हाईटेक हो रहे हैं इसलिए हम हमारे पास इंटरनेट आ गया इसलिए हम क्यों इतना अव्यवस्थित हो गए हैं? हम अपनी संस्कृति को क्यों भूलते जा रहे हैं?
ये सच है कि इसके लिए सिर्फ छात्र और अभिभावक ही दोषी नहीं है, इसके लिए समाज पूरा का पूरा दोषी है। शिक्षकों ने भी अपने उत्तरदायित्व को दूसरों पर डाल रखा है, शिक्षक भी अपने उत्तरदायित्व से भट रहे भटक रहे हैं और छात्रों ने भी ये समझ रखा है कि ये हमारे गुरु नहीं है, ये एक व्यापारिक शिक्षा होती जा रही है।
वो कहीं ना कहीं व्यापारिक शिक्षा।
और जब व्यापारिक शिक्षा में इस तरह की स्थिति उत्पन्न होगी तो छात्र और शिक्षक के बीच का संबंध निश्चित रूप से उसमें गिरावट आएगी। वही गिरावट आज हम देख रहे हैं।
बिल्कुल पंद्रह अगस्त भी नज़दीक आ रहा है और ईद का पर्व भी है और हमारा हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जो सभी त्योहारों को मनाता है और पंद्रह अगस्त को ही रक्षाबंधन भी है। सर इन त्योहारों के लिए क्या कहना चाहेंगे और ख़ास तौर पर पंद्रह अगस्त को लेकर के क्या तैयारियां हैं?
देखिए, पंद्रह अगस्त हमारा प्रतिवर्ष स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया जाता है और हर वर्ष कोई न कोई नए तैयारी और उल्लास और उमंग के साथ हम मनाते हैं। इस वर्ष भी हम पंद्रह अगस्त को बड़े हर्ष और उल्लास के साथ मनाने जा रहे हैं। ये बड़ी इस वर्ष तो डबल खुशी का दिन है कि उस दिन हमारा रक्षाबंधन का भी त्यौहार है और हमारा पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस भी है।
रक्षाबंधन का त्यौहार। बिल्कुल।
हम दोनों त्योहारों को बड़े धूमधाम से मनाएंगे और पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष और हर्षोल्लास और उमंग से मनाने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं स्वतंत्रता दिवस की एडवांस में सभी शहरवासियों को और विद्यालय परिवार को हार्दिक अभिनंदन करता हूं और उनको एडवांस में शुभकामना देना चाहता हूँ।
मैडम। बिल्कुल, ये थे हमारे साथ में प्रधानाचार्य जी, जिन्होंने संदेश दिया और कहा कि आज की शिक्षा प्रणाली में कहीं ना कहीं अंतर तो आया है और आज के विद्यार्थियों को भी सोचना चाहिए और परिवार को भी सोचना चाहिए कि हम अपने बच्चे को किस दिशा में ले जा रहे हैं। कैमरामैन रवि के साथ में विशाल सक्सेना की रिपोर्ट अलाइव 24 न्यूज़ के लिए। बने रहिए सच के साथ।
ये थी हमारे संवाददाता विशाल सक्सेना की रिपोर्ट। ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए अलाइव 24 न्यूज।
देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे लाइव 24 न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें।